अलग अलग पॉलिसीज जम्मू कश्मीर में लाई जा रही हैं, चाहे वो इंडस्ट्रियल पॉलिसी हो, चाहे फिर सबसे बड़ी बात SportsPolicy हो। पर क्या स्पोर्ट्स पर्सन इसके favour mein hai या नहीं? क्या उनको लगता है ये आने वाले समय में स्पोर्ट्स का भला कर पाएगी या नहीं? आज बातचीत करते हैं। मेरे साथ में एक स्पोर्ट्स पर्सन ही मौजूद हैं, नेशनल लेवल पर जम्मू कश्मीर का नाम कई बार रोशन कर चुके हैं और सबसे बड़ी बात ये है कि ये जूडो के प्लेयर हैं, रणजोत जी समय मेरे साथ में मौजूद हैं। किस तरीके से ये देखते हैं कि ये SportsPolicy अगर पहले होती या आज होती, इसका कितना फ़ायदा जो है लोगों को मिलने वाला है और क्या इससे स्पोर्ट्स में और बच्चे आएंगे या नहीं, अब वो जानने की कोशिश करते हैं। पहले तो आपका बहुत बहुत स्वागत है।
हाँ, धन्यवाद रति जी। मैं इस मीडिया के माध्यम से पहले सभी जम्मू वासियों को नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। जैसे आपने कहा कि आज की जो स्पोर्ट्स, SportsPolicy जो नई लाई गई है, बहुत अच्छी बात है कि आज स्पोर्ट्समैन के लिए भी सोचा गया, सो स्पोर्ट्समैन की जो हक की बात थी उसको लाया गया सामने। अगर ये शायद आज से 10 साल या 15 साल पहले लाई, लाई जाती थी, आज जो जम्मू कश्मीर का स्तर जो स्पोर्ट्स में नेशनल लेवल पे इतना घिरा हुआ है वो कभी नहीं होता। और इस पॉलिसी, जो पॉलिसी है ये बड़ा welcome step है अच्छे स्पोर्ट्स, अच्छे स्पोर्ट्स को बढ़ावा देने के लिए, बट इसमें भी कुछ फ्लॉज हैं।
जी, क्या लगता है क्या इसमें परेशानियां हैं जो लोगों के लिए आने वाले समय में परेशानियां होगी, स्पेशली जम्मू कश्मीर के लिए परेशानी होगी?
पहले मैं आपको एक बात बता देता हूँ, अभी तक जम्मू कश्मीर से एक भी ओलंपियन नहीं गया, जा पाया। एक चैन सिंह जी थे हमारे, अ, जिन्होंने ओलंपिक, अ, रिप्रेजेंट की थी, बट उन्होंने आज तक कभी जम्मू कश्मीर से नहीं की, उन्होंने आर्मी की तरफ से खेला तो आर्मी की तरफ से उन्होंने रिप्रेजेंट की।
जी।
जम्मू कश्मीर पे किसी लोकल बॉय ने अब- अभी तक, अ, अ, ओलंपिक्स में इसलिए पार्टिसिपेट नहीं किया। जम्मू कश्मीर का फोकस नॉन ओलंपिक स्पोर्ट्स के लिए होता है।
जी।
जो ओलंपिक स्पोर्ट्स को इन्होंने कभी कैटेगराइज नहीं किया, ओलंपिक स्पोर्ट्स को इन्होंने कभी महत्व नहीं दिया, इन्होंने नॉन ओलंपिक स्पोर्ट्स को हमेशा आगे लाने की कोशिश की है। अगर आप नॉन ओलंपिक स्पोर्ट्स में लाएंगे तो नॉन ओलंपिक स्पोर्ट्स का रिजल्ट नॉन ओलंपिक्स में ही आएगा, आपका ओलंपिक्स में नहीं आएगा। वह इस बार जब ओलंपिक्स खेली जाती है टोक्यो में, तो टोक्यो में हमारे हर राज्य, भारत के हर राज्य से एक ना एक खिलाड़ी ने अपनी एक प्रेजेंस शो की, बट अनफॉर्चुनेटली हमारे जम्मू कश्मीर से एक भी पार्टिसिपेंट ने टोक्यो ओलंपिक्स में पार्टिसिपेट नहीं किया।
जी।
द रीजन बिहाइंड यही था इसके पीछे कि हमारे जो राज्य की जो SportsPolicy आई है, बेहतरीन अच्छी पॉलिसी इन्होंने, अ, इंट्रोड्यूस की है। स्पोर्ट्स, इसमें स्पोर्ट्स के रिलेटेड जॉब्स भी दी हैं, गस्टर पोस्ट के भी इन्होंने एक प्रोविजन लाया है, जो कि बहुत बढ़िया बात है कि एक जो यूपीएससी की, अ, पीएससी की तैयारी करता था वही गस्टर में आता था। अब इन्होंने सोसाइटी को बताया कि आप स्पोर्ट्स खेलेंगे तो आपको एक गस्टर, गस्टर पोस्ट पे जाने का एक चांस है आपका। बट इन, इनका एक ही फ्लॉज है, हमारी ओलंपिक स्पोर्ट्स को कितना तवज्जो दिया जा रहा है।
जी।
आप अगर चाहते हैं, आपका मिशन है कि हमारा जम्मू कश्मीर ओलंपिक्स में आए, तो उस मिशन को अकम्प्लिश करने के लिए आपको ओलंपिक्स के जो जितने भी इवेंट्स हैं, उन पे ज़्यादा फोकस करना पड़ेगा। उनके, उनका कुछ कैटेगराइज करना, उनको ए ग्रेड गेम्स में रखना पड़ेगा, तभी उन, उस जो आपका मिशन है वो कामयाब होगा। आप जम्मू कश्मीर में बाकी स्पोर्ट्स है, हमें बाकी स्पोर्ट्स को भी प्रमोट कीजिए, बट जो तवज्जो है, जैसे बाहरली बाहर की जो स्टेट्स हैं, चाहे हरियाणा ले लो, चाहे पंजाब ले लो, इस साल पंजाब हरियाणा से सबसे ज़्यादा कंटीजेंट में हरियाणा के खिलाड़ी थे, दूसरे नंबर पर पंजाब के खिलाड़ी थे ओलंपिक्स में। वो क्यों थे? उनका एक ही कारण था, क्योंकि वो हमेशा अपनी ओलंपिक स्पोर्ट्स पे ज़्यादा काम करते हैं और ओलंपिक स्पोर्ट्स को ही ज़्यादा बढ़ावा देते हैं।
एक चीज़ सवाल ये भी है कि ओलंपिक्स की तो हम बात कर रहे हैं, पर पैरा ओलंपिक्स के लिए भी यहाँ से कोई शख्स बाहर नहीं गया है। पैरा ओलंपिक्स के लिए भी अलग अलग गेम्स होती हैं, हर एक गेम होती है, पर यहाँ पर तो पैरा ओलंपिक्स जैसी कोई बात भी दूर दूर तक नज़र नहीं आती। क्या उसके लिए भी कोई बातचीत होनी चाहिए थी?
उसके लिए मैं आपको, आपकी नॉलेज के लिए बता दूं, अभी हमारे लेटेस्टली पैरालंपिक्स में तो पार्टिसिपेट कोई नहीं है, बट पैरा खिलाड़ी हैं। अभी हमारा चंदीप सिंह थे, उन्होंने वर्ल्ड चैंपियनशिप में ब्राउन्स सिल्वर मेडल लाया पैरा पैरा गेम्स में। हमारे जूडो के जो दो बच्चे थे, उन्होंने मेडल लाया वर्ल्ड चैंपियनशिप में। तो वो आगे आने में फ्यूचर में उनका अब भी इनका शुरुआत हो चुकी है। अब आस्ता आस्ता वो ओलंपिक्स तक पहुंचेंगे, बट अभी उतना उनको एक्सपोजर, उनका उतना जो कोचेस का कंट्रीब्यूशन नहीं दिए, उनको जो कोचेस का कंट्रीब्यूशन है, उनका खुद सेल्फ मेड है। जैसे हम जूडो की बात कर लूँ, सूरजभान सिंह कोच साहब ने अपनी कड़ी, अपनी मेहनत से, उनको कोई स्पॉन्सर या किसी की कोई सहायता नहीं मिली थी, उन्होंने अपने ही दम पे वो जो दो बच्ची हैं, एक बच्चा था बिश्नाह का, खजूरिया नाम है उसका, तो एक लड़की थी गुज्जर नगर की, उसने जब वर्ल्ड चैंपियनशिप में ब्रॉन्ज लेकर आते हैं डफ एंड डम में, एक बहुत बड़ी बात होती है जम्मू कश्मीर के, उसमें आठ बच्चों की टीम में से दो बच्चे जम्मू कश्मीर के खेल रहे हैं। वो बट सर की मेहनत की वजह से, उनको किसी की पर्टिकुलर किसी की सपोर्ट नहीं थी। हम देखते थे, मैं भी एट that time मैं भी उनके अंडर प्रैक्टिस करता था, वो लगे रहते थे डफ एंड डम को, लिटरली उनके ऊपर मेहनत करते थे। उनका वैसा इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं था, वैसा वो अपना उनको जो फैसिलिटीज़ प्रोवाइड नहीं थी। तो अब उन्होंने मेडल ला के एक मार्क सेट कर दिया है कि पैरालंपिक्स को भी आपको तवज्जो देनी पड़ेगी, और इस गवर्नमेंट ने उसका जो प्रोविज़न रखा वो बहुत अच्छी बात है। जो एलजी साहब ने अभी जो पॉलिसी में पैरालंपिक्स को भी जगह दी है, एक बड़ा welcome step है, वो उसकी मैं सराहना करता हूँ कि वो जो उनके लिए किया गया है बिल्कुल किया जाए। बस मेरा एक ही इनसे गुजारिश है कि जो ओलंपिक स्पोर्ट्स हैं उनको तवज्जो दिए जाए, उनको ए ग्रेड कैटेगरी में इसमें भी कैटेगरी, कैटेगरी रख दी जाए, ताकि जो ए ग्रेड की कैटेगरी गेम्स हैं, जैसे जो गेम्स ओलंपिक्स में खेली जाती हैं, वो उस पर ज़्यादा फोकस किया जाए, क्योंकि हमें उस पर ज़्यादा फोकस करने की ज़रूरत है, क्योंकि ओलंपिक्स में जब तक किसी देश की पार्टिसिपेशन नहीं होती, उस उस कंट्री को कभी स्पोर्ट्स कंट्री में नहीं कहा जाता।
जी।
बिल आप देख सकते हैं चाइना के सौ सौ मेडल क्यों आते हैं, वो बाकी जो नॉन ओलंपिक स्पोर्ट्स में फोकस ही नहीं करते हैं। अमेरिका नॉन ओलंपिक स्पोर्ट्स में फोकस ही नहीं करते, उनमें कंपटीशन भी कम होता है। आप एग्जाम्पल तौर पे ले लेते हैं, हमारे जम्मू कश्मीर में जितने भी स्टेट अवार्ड्स मिले हैं पिछले पंद्रह साल में, आप देखें ओलंपिक स्पोर्ट्स के जो खिलाड़ी हैं उनकी परफॉर्मेंस नॉन ओलंपिक स्पोर्ट्स की परफॉर्मेंस, नॉन ओलंपिक स्पोर्ट्स की परफॉर्मेंस ज़्यादा होगी, क्योंकि उनका कंपटीशन बाहर ओलंपिक स्पोर्ट्स के मुकाबले में कम होता है।
हम्म।
क्योंकि बाहर के राज्य जैसे हरियाणा जो कंपटीशन के लिहाज से जिनका स्तर बहुत ऊंचा है जम्मू कश्मीर का, वो नॉन ओलंपिक स्पोर्ट्स को कभी प्रेफर नहीं करते।
इंफ्रास्ट्रक्चर आपको लगता है कितना बढ़ाने की ज़रूरत है प्लेयर्स के लिए, ताकि आने वाले समय में परेशानियां उनके लिए भी कम हो और हमारे यहाँ से भी कोई अलग-अलग मेडल्स भी निकल के आए और यहाँ के जम्मू कश्मीर का नाम भी रोशन हो?
अभी तो काउंसिल, स्पोर्ट्स काउंसिल इंफ्रास्ट्रक्चर तो तैयार कर रहे हैं, बट अभी कोच हमारे जम्मू कश्मीर में अभी तक कोचेस की बहुत कमी है।
जी।
किसी ने कहा ना, बिन गुरु, गुरु गति नहीं होती, खिलाड़ी खुद नहीं बनता, उसको कोच बनाता है। तो अभी तक हमारी काउंसिल के अंदर कोचेस, कोचेस की इतनी कमी है कि खिलाड़ी, खिलाड़ी कुछ जैसे हमारे फार फ्लंग एरियाज हैं, जैसे रामबन है, जैसे आप गूल अपना भद्रवाह जैसे जो बहुत दूर हमारे, उधर एक, एक भी सेंटर नहीं है।
जी।
उधर एक अगर सेंटर बने उधर कोचेस नहीं है। जब तक आप कोचेस अपॉइंट नहीं करोगे, जब तक उनको वो वाली फैसिलिटीज नहीं दोगे, आपने एक स्ट्रक्चर तैयार करके रख दिया हुआ है काउंसिल का, आपने एक पूरा स्ट्रक्चर बनाया हुआ है, ठीक है भाई, स्ट्रक्चर, उस स्ट्रक्चर में कुछ कार्यक्रम तो होना चाहिए ना।
जी।
आप यूनिवर्सिटी बना दो, उसमें पढ़ाई ना हो तो कैसे लगेगा आपको? अगर यूनिवर्सिटी बना दी, पढ़ाई स्टूडेंट्स आएंगे, प्रोफेसर नहीं होंगे तो कैसा लगेगा? वैसे ही आपने एक स्टेडियम बना दिया, उसमें खिलाड़ी नहीं है, अगर खिलाड़ी आ रहे हैं उसमें कोच नहीं है, तो खिलाड़ी कहाँ से सीखेगा?
बिल्कुल।
और कुछ स्टेडियम्स हमारे जम्मू कश्मीर के अंदर अभी अभी बने हैं, उनका जो बनाने का स्तर था बड़ा बताया कि बहुत अच्छा स्तर है, बट आज वो स्टेडियम, चाहे मड़का स्टेडियम ले लो, फार फ्लंग के जितने स्टेडियम्स ले लो, उनकी बुरी हालत है। आप पर्सनली जाके विजिट कर सकते हैं कि उधर ना बच्चा है ना कोई कोच है। वो स्टेडियम सिर्फ नाम के लिए कागज़ पत्रों में लिख दिया कि हमारे पास इंफ्रास्ट्रक्चर तैयार हो चुका है, बट उस इंफ्रास्ट्रक्चर को चलाने के लिए कोच नहीं है ना खिलाड़ी है। उस इंफ्रास्ट्रक्चर का क्या फ़ायदा जहाँ से खिलाड़ी ना निकल पाए।
बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ बातचीत करने के लिए। तो अलग अलग खिलाड़ियों के पास तो जाएंगे, पर सबसे बड़ी बात ये है कि बात तो ये हो रही है कि आपने पॉलिसी लाई है और कहीं ना कहीं वो पॉलिसी favour में भी है हमारे प्लेयर्स के। पर कहीं ना कहीं एक सवालिया निशान कि आप ओलंपिक्स के जो गेम्स हैं उस पर भी फोकस कीजिए, दूसरा कोचेस पर फोकस कीजिए, तीसरा अगर इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्ड हो रहा है तो उस स्तर पर काम भी हो, और पॉलिसी अगर बन गई है तो सिर्फ पॉलिसी पेपर्स पे ना रह जाए, ज़मीनी सतह पर भी अगर उस पर काम हो तो फिर असल में SportsPolicy बनाने का मतलब भी है। अलग अलग क्या बोला जाएगा, कैसे बोला जाएगा, आप तक पहुंचाने की पूरी पूरी कोशिश करेंगे। अगर आप भी स्पोर्ट्स पर्सन हैं और आपको ये SportsPolicy कैसी लगी, अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर रख सकते हैं। बने रहिए Jammu Parivartan के साथ। मुझे और रोहित जी को दीजिए इजाजत। नमस्कार।